Hello and welcome back everyone in the learning platform of Falcon Nursing Classes. आज का जो हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन रहेगा that will be on antibiotics. देखिए Antibiotics जो है वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चैप्टर है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट यूनिट है हमारी Pharmacology का। वेदर आप जॉब कर रहे हो ड्यूरिंग द जॉब आपको अवेयरनेस होनी चाहिए regarding various types of antibiotics, या आप डिग्री परस्यू कर रहे हो तो वहाँ पे भी आपको Antibiotics पढ़ने होते हैं जो आपके लिए बहुत टफ रहता है। या एग्ज़ाम्स में मोस्ट ऑफ द टाइम्स जो है Antibiotics किसी भी जो भी इम्पोर्टेंट Antibiotics है उनके रिलेटेड आपको क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सेकंड थिंग इज़ कि जब भी हम कोई डिजीज़ पढ़ते हैं, मोस्ट ऑफ द डिजीज़ जो पर्टिकुलर डिजीज़ होती है उनका कॉजेटिव एजेंट वहाँ पे हमें पूछा जाता है। तो यहाँ पे एंटीबायोटिक थेरेपी को यहाँ पे डिस्कस करते टाइम हम जो भी कॉमन पॉजिटिव एजेंट्स है ऑफ सम कॉमन डिजीज़ वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। पहले पहले क्या होता था ड्यूरिंग द ओल्ड टाइम्स, जो भी इंडिविजुअल्स थे वो इंडिविजुअल्स जो है वो इन बैक्टीरियाज के साथ मतलब घुल मिल के रहते थे। सो एट that time जो इन्फेक्शंस थे, इन्फेक्शंस के चांसेस जो थे एक इंडिविजुअल में, इन्फेक्शंस रेयर थे या कम थे। But later on what happens कि जो भी लोग हैं, जो पीपल है, उनका जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो चेंज हो गया। तो ऑब्वियसली क्या हुआ कि due to the change in the living standard, जैसे पुराने पुराने जो बच्चे होते थे they use to play with the clay, ठीक है, तो वो खुद को एनवायरनमेंट के साथ एक्सपोज करते थे। जब हमने खुद को एनवायरनमेंट के साथ एक्सपोज करना बंद कर दिया तो what the bacteria started to do, they started causing diseases, ठीक है, बैक्टीरिया ने डिजीज़ कॉज करना स्टार्ट किया एक इंडिविजुअल में। Then हमने क्या किया, हमने स्टार्ट किए Antibiotics बनाने, ठीक है। एज you know के जो सबसे पहला एंटीबायोटिक था दैट वाज द पेनिसिलिन। और पेनिसिलिन किसने बनवाया था? Penicillin was made by Alexander Fleming. Fleming ने क्या किया, फ्लेमिंग ने पेट्री डिश में फंगस लिया, ठीक है, और बैक्टीरिया को इसमें मिक्सअप किया। And after a few days क्या रिजल्ट आया, ये जो बैक्टीरिया था इसको किल किया था किसने, इस फंगस ने। तो वहाँ से जो जो ये एंटीबायोटिक निकल के आया दैट वाज द पेनिसिलिन। और पेनिसिलिन सबसे पहला एंटीबायोटिक था दैट टू नेचुरल। Then Then with the passage of time क्या हुआ, जब हमने ये एंटीबायोटिक बनाया अगेंस्ट those bacteria, तो बैक्टीरिया ने क्या स्टार्ट किया, बैक्टीरिया ने स्टार्ट किया डेवलप करना resistance against those antibiotics, for example against the penicillin. With the passage of time हमने नया नया जो है न्यू न्यू Antibiotics बनाने स्टार्ट कर दिए। And in the same way जो बैक्टीरिया था, बैक्टीरिया ने भी अपने अंदर कुछ चेंजेस लाए, म्यूटेशंस लाए, just to develop the resistance against these antibiotics. So ये जो स्ट्रगल है, ये जो वॉर है between the bacteria and the humans, that is like the Game of Thrones, और ये चलती जा रही है, इट इज़ गोइंग ऑन। देखिए, जब भी कोई बैक्टीरिया होता है, जब हम जनरली बैक्टीरिया को स्टडी करते हैं तो बैक्टीरिया के डिफरेंट क्लासिफिकेशंस आते हैं, लाइक कि शेप की बेसिस पे, या वेदर एरोबिक है, Anaerobic है। अगर एरोबिक है तो फैकल्टेटिव है, अगर Anaerobic है तो ओब्लिक है कि फैकल्टेटिव है, so forth and so on, different classifications आती है। लेकिन एंटीबायोटिक थेरेपी को समझने के लिए हमने यहाँ पे कुछ आर्बिट्रेरीली Classification बनाई है just to understand the antibiotics. देखिए, अगर इस Classification की बात करेंगे तो जो बैक्टीरिया है उनको हम चार ग्रुप्स में डिवाइड करते हैं। One is the Gram Positive, another is Gram Negative, atypical and Anaerobic. देखिए, अब इनको, इनका क्या सीन है, इन चार टाइप्स ऑफ बैक्टीरिया का क्या सीन है। देखिए, जो Gram Positive होते हैं, Gram Positive में आता है हमारा, let's make it as a story कि Gram Positive में दो भाई आते हैं, ठीक है, प्लस इनके माँ बाप आते हैं, राइट, फादर एंड मदर। और ये जो दो भाई हैं इनमें कौन कौन सा आता है, एक तो आता है स्टेफाइलोकोकस, ठीक है, बड़ा भाई, एंड स्ट्रेप्टोकोकस। और ये जो इनके माँ बाप है इनमें कौन कौन सा आता है, one is the MRSA, another is VRSA, ठीक है। MRSA is methicillin resistant Staphylococcus aureus and VRSA is vancomycin resistant Staphylococcus aureus. तो ये तो हुई बात किनकी, Gram Positive की। अब सेकंड क्लास क्या आता है? Second class is that of gram negative. Gram negative में कौन कौन सा बैक्टीरिया आता है? जैसे आपका हो गया E coli, Klebsiella, then cholera that is Vibrio cholerae, ठीक है, ये आते हैं किन में, Gram Negative में। ये तो Gram Negative हो गए, ठीक। Then comes the atypical. Atypical जो होते हैं ये समहाउ रिलेटेड होते हैं towards to the gram positive, मतलब इनके जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं वो Gram Positive से मिलते जुलते हैं। जैसे हो गया हमारा Rickettsia and Chlamydia. And fourth category जो आते हैं that is the anaerobes, जो यूजुअली क्या होते हैं, जो कमेंसल्स होते हैं, ठीक है। हमारी बॉडी में ये यूजुअली प्रेजेंट होते हैं, लेकिन जब इनको फेवरेबल एनवायरनमेंट मिलता है तब जाके ये डिजीज़ कर देते हैं एक इंडिविजुअल में। Then examples की बात करेंगे लाइक ये क्लोस्ट्रीडियम और इकोलाई, ठीक है, इकोलाई ये आते हैं एनारोब्स में। देखिए अगर हम इन चार ग्रुप्स की बात करेंगे, चार कैटेगरीज की बात करेंगे, जो भी ये डिजीज़ क्रिएट करेंगे ये डिपेंड करता है कि ये कहाँ से एंटर होते हैं एक इंडिविजुअल में। On the basis of that हम बोल सकते हैं कि ये किस सिस्टम में जो है डिजीज़ क्रिएट कर सकते हैं। ये जो चार कैटेगरीज है बैक्टीरिया की, अगर पहली कैटेगरी हम लेंगे that is the gram positive. जो Gram Positive होते हैं, Gram Positive को आप कंसिडर क्या करोगे, जस्ट कंसिडर इट कि ये हवा में उड़ते हैं, ठीक है, ये फ्लाई करते हैं। So obviously they will transmit in the form of droplets. जो ड्रॉपलेट्स होते हैं, ड्रॉपलेट्स के थ्रू ये ट्रांसमिट हो जाएंगे। अब ड्रॉपलेट के थ्रू ये ट्रांसमिट होते हैं फ्रॉम the host, ठीक है, फ्रॉम the agent. तो वहाँ से जाके ये किस सिस्टम में एंटर हो सकते हैं। देखिए सबसे पहला जो है ब्रेन, सो ब्रेन में इनके एंटर होने के चांसेस है प्लस माइनस। देखो अब कोई माइक्रोब है यहाँ पे, ये in the form of droplet है एनवायरनमेंट में प्रेजेंट। सो एक इंडिविजुअल क्या कर सकता है, इसको या तो इनहेल कर सकता है। जब इनहेल करेगा तो ये जो चेस्ट के इन्फेक्शन है, चेस्ट के इन्फेक्शन किन से हो सकते हैं, Gram Positive जो माइक्रोब्स होते हैं, that is the Staphylococcus aureus और स्ट्रेप्टोकोकस। यूजुअली जो है जैसे लोअर जो लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है उसके इन्फेक्शन किससे होते हैं, दैट इज़ बाय स्ट्रेप्टोकोकस होते हैं। जैसे निमोनिया होता है बाय स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया, ठीक। नाउ अब सेकंड चांस क्या है कि अगर ये ड्रॉपलेट प्रेजेंट है विद इन द एनवायरनमेंट, ठीक है, तो ये इंडिविजुअल के किस में जा सकता है, या तो ईयर में जा सकता है और ईयर में जाके क्या करता है, ओटाइटिस मीडिया करता है। प्लस या तो ये फिर नोज़ में जाता है, ठीक है, नोज़ के थ्रू जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होते हैं जैसे लैरिंजाइटिस हो गया, ठीक है, या फेरेंजाइटिस हो गया या ट्रैकियाइटिस हो गया, वो जाके किससे होते हैं, वो जाके भी Gram Positive से होते हैं। एज फॉर इंस्टेंस के आपको एग्जामिनर पूछ रहा है कि most common causative organism of sore throat, sore throat किससे होता है, group A beta haemolytic streptococcus. So streptococcus से ही क्या होता है, सोर थ्रोट होता है और वो Gram Positive होता है। In the same way third possibility क्या एग्जिस्ट हो सकती है, थर्ड पॉसिबिलिटी is कि ये स्किन में जाके एंटर हो सकता है। एज फॉर इंस्टेंस किसी इंडिविजुअल का ये कोई स्किन पोर्शन है, यहाँ पे कुछ कट लगा है या आपने ऐसे इंडिविजुअल को क्या किया है, सर्जरी परफॉर्म किए, अब ये ड्रॉपलेट्स जो है इस Gram Positive बैक्टीरिया के ये जाके एनवायरनमेंट में प्रेजेंट है, आराम से ये जाके सर्जिकल साइट पे बैठ सकते हैं और वहाँ पे जाके ये इन्फेक्शन डेवलप कर सकते हैं। So that is the reason जब आप सर्जिकल साइट इन्फेक्शंस का डिस्कस करते हो तो वहाँ पे आप लिख देते हो कि जो most common causative organism of surgical site infections है दैट इज स्टेफाइलोकोकस ऑरियस, ठीक है। या किसी इंडिविजुअल में क्या होता है, सेलुलाइटिस होती है, वेस्कुलाइटिस होती है, ठीक है, या फिर किसी इंडिविजुअल में इम्पेटिगो होता है, उसका जो कारण है वो भी क्या बनता है, these gram positive, right. Now अब ब्रेन की अगर बात करेंगे, ब्रेन में इसके अब ब्लड स्ट्रीम में चला गया, ठीक है, तो देन जाके क्या होगा कि या ये सेप्सिस भी कर सकता है, राइट। अब ब्रेन में चांसेस है इसके जाने के क्योंकि ब्लड स्ट्रीम में प्रेजेंट है, बट रेयर चांसेस है, ठीक है, प्लस माइनस चांसेस है। अगर ब्रेन में जाता है तो वहाँ पे जाके भी क्या कर सकता है, मेनिंजाइटिस डेवलप कर सकता है। अगर हम किसी एल्डरली इंडिविजुअल को लेंगे तो एक एल्डरली इंडिविजुअल में जो कॉमन कॉज होता है of this meningitis that is streptococcus. Streptococcus से एल्डरली पीपल में क्या होता है, मेनिंजाइटिस डेवलप हो सकती है। अब सेकंड जो ग्रुप था हमारा, सो यहाँ क्या बचते हैं, यहाँ बचते हैं दो systems, that is the GIT और यूरिनरी ट्रैक्ट। जो जीआईटी और यूरिनरी ट्रैक्ट होता है इनके इन्फेक्शंस किन से होते हैं, Gram Negative बैक्टीरिया से होते हैं। Gram Negative बैक्टीरिया से क्यों होते हैं, because जो Gram Negative बैक्टीरिया होते हैं, लाइक के जो Gram Positive थे वो ट्रांसमिट होते थे थ्रू द ड्रॉपलेट्स, ठीक है, वो हवा में उड़ते उड़ते आते थे और एक इंडिविजुअल की बॉडी में चले जाते थे। But same is not the case with these anaerobics. Anaerobics कैसे ट्रांसमिट हो जाते हैं, एक Anaerobic थ्रू वाटर ट्रांसमिट होता है, थ्रू वाटर इसकी ट्रांसमिशन हो जाती है, ठीक है। और we can say कि जो इनका ट्रांसमिशन होता है वो फीको ओरल रूट के थ्रू होता है, ठीक। किसी चीज़ पे कुछ बैक्टीरिया लगा था Gram Negative, दूसरे इंडिविजुअल ने खाया, ठीक है, सो वहाँ पे क्या होगा, ये उसके जीआई में चला गया और जीआई इन्फेक्शन क्रिएट किए। जैसे गैस्ट्रोएंट्राइटिस है, गैस्ट्रोएंट्राइटिस किन से होती है, Gram Negative बैक्टीरिया से होती है, ठीक है। In the same way appendicitis so forth and so on, वो किन से होती है, Gram Negative. या टाइफाइड फीवर होता है सैल्मोनेला टाइफी से, ठीक है, सैल्मोनेला टाइफी भी क्या है, that is also the gram negative bacteria. Then finally comes the urinary tract infection, ठीक। अब अगर वाटर के थ्रू ये ट्रांसमिट हो जाता है तो ऑब्वियसली जब एक इंडिविजुअल अपने पेरिनियल एरिया को क्लीन करने के लिए वाटर का यूज़ करेगा तब जाके एक इंडिविजुअल में क्या होगा, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस होंगे। और यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस फीमेल से ज़्यादा होते हैं एज़ कंपेयर टू मेल्स। क्यों? क्योंकि उनका जो यूरेथ्रा होता है that is short and straight. Urinary tract infections किन से ज़्यादा होते हैं, इकोलाई से होते हैं, क्लेबसिला से होते हैं या फिर स्यूडोमोनास से हो जाते हैं एक इंडिविजुअल में क्या यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन। और ऑल थ्री क्या है, all the three are gram negative. So हमने क्या ऑब्जर्व किया कि जो चेस्ट इन्फेक्शन है, ईएनटी के इन्फेक्शन है और स्किन के इन्फेक्शन है वो यूजुअली होते हैं Gram Positive बैक्टीरिया से। और Gram Positive में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, one is the streptococcus and another is staphylococcus. और जो जीआई और यूटीआई के जो यूरिनरी ट्रैक्ट और गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के इन्फेक्शंस होते हैं वो यूजुअली होते हैं Gram Negative से, और ब्रेन के जो इन्फेक्शन है ये या तो Gram Positive से भी होंगे या फिर Gram Negative से भी होंगे। एज फॉर इंस्टेंस अगर एल्डरली इंडिविजुअल्स में हम बात करेंगे तो एल्डरली इंडिविजुअल्स में मेनिंजाइटिस होती है किससे? Because of the streptococcus. Streptococcus से इनमें मेनिंजाइटिस होती है। सो, इस Classification की बेसिस पे वेदर कि एक बैक्टीरिया जो है वो Gram Positive ग्रुप में आता है या Gram Negative में है या Atypical है या Anaerobic है। और Anaerobic कब एक इंडिविजुअल में इन्फेक्शन डेवलप करते हैं? ये तब जाके इन्फेक्शन डेवलप करते हैं जब उनको वैसा एनवायरनमेंट मिलता है, otherwise they are just our friend. So इस Classification की बेसिस पे जो हम Antibiotics एक इंडिविजुअल को देते हैं वो इन्हीं चीज़ों को अंडर कंसिडरेशन रख के देते हैं हम एक इंडिविजुअल में क्या antibiotics. Rest is that Classification, जैसे कोई किसी का जो स्पेक्ट्रम है वो ब्रॉड है कि नैरो स्पेक्ट्रम है, या मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है इसका, ये सेल वॉल को इनहिबिट करता है या किसी की प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करता है, that is the secondary Classification. But primarily हम एक इंडिविजुअल को किसी भी इन्फेक्शन में कौन सा एंटीबायोटिक देंगे ये डिपेंड करता है कि किस पार्ट का इन्फेक्शन हुआ है, किस सिस्टम का इन्फेक्शन हुआ है। जब किसी सिस्टम का इन्फेक्शन प्रेजेंट है सो हमें ये क्लियर इंडिकेशन मिलेगी कि इस, ये जो सिस्टम है इस सिस्टम में किस ऑर्गेनिज्म से ये इन्फेक्शन हो सकता है, वेदर Gram Positive से हो सकता है या Gram Negative से, एंड अकॉर्डिंगली हम जो है ऐसे इंडिविजुअल को Antibiotics देते हैं। देखिए अगर Antibiotics की बात करेंगे फॉर Gram Positive ऑर्गेनिजम्स और Gram Positive बैक्टीरिया, Antibiotics जो ग्राम पॉजिटिव्स में देते हैं that is the penicillin. Penicillin as you know के सबसे पहला एंटीबायोटिक जो था that was the penicillin. ठीक, then हमने पेनिसिलिन को क्या किया, ट्रमेंडस यूज़ किया पेनिसिलिन का, वेदर हमें ह्यूमन्स में देना था या एनिमल्स में देना था, we administered the penicillin. So obviously with the passage of time जो है एक इंडिविजुअल के बॉडी की बैक्टीरिया जो है उन्होंने डेवलप की resistance against this penicillin. And present point of time में जो ये पेनिसिलिन है इसका सिंगल यूज़ होता है क्लिनिकल एरियाज में या इंडिविजुअल की बॉडी में। कहाँ यूज़ होता है? ये होता है use as a prophylaxis. As prophylaxis हम यूज़ करते हैं फॉर रूमेटिक फीवर और रूमेटिक हार्ट डिजीज़, हम वहाँ पे ये यूज़ करते हैं एज प्रोफाइलैक्सिस। कितना देते हैं? We administer 1.2 million units हम देते हैं एक इंडिविजुअल को। कैसे देते हैं? I am root के थ्रू देते हैं। और जो मोस्ट कॉमन ट्रेड नेम आता है इसका, that is the Penidura. Penidura injection हम देते हैं एक इंडिविजुअल को आफ्टर एवरी 21 डेज, ठीक है, और लाइफ टाइम ये देते हैं ऐसे इंडिविजुअल को। That is the single use of this penicillin, ठीक है। आप बुक्स में देखोगे तो जो कॉमन फॉर्म है पेनिसिलिन की जो हम प्रोफाइलैक्सिस में यूज़ करते हैं, that is the benzyl penicillin, ठीक है। हाँ, तो ये जो पेनिसिलिन है, पेनिसिलिन का सिंगल यूज़ होता है आजकल क्लिनिकल प्रैक्टिस में, ये हम यूज़ करते हैं for the prophylaxis of rheumatic fever. Penidura injection आता है 1.2 मिलियन यूनिट्स, 21 डेज के बाद ये देते हैं और लाइफ टाइम देते हैं एक इंडिविजुअल में। क्यों देते हैं? क्योंकि जो अगर जो वेल्व्स है, जो वेल्वुलाइटिस होती है, that is the inflammation of the heart valves, उसको प्रिवेंट करने के लिए हम क्या करते हैं, पेनिसिलिन का यूज़ करते हैं वहाँ पे। इसका ये सिंगल यूज़ है। Then जब हमने इनिशियल स्टेजेस में पेनिसिलिन का यूज़ किया तो ऑब्वियसली क्या हुआ कि जो रेजिस्टेंस है अगेंस्ट द पेनिसिलिन वो बैक्टीरिया ने बढ़ा दी। Then we move to another step, ठीक है, कुछ नए Antibiotics बनाए हमने, कुछ नए पेनिसिलिन बनाए, that were the synthetic penicillin. और सिंथेटिक पेनिसिलिन में हमने क्या पहले बनाया, we made use of amoxicillin, ठीक है। एमॉक्सिसिलिन के साथ फिर हमने एक और सॉल्ट ऐड किया, that was the क्लैवुलैनेट, ठीक। जो एमॉक्सिसिलिन प्लस पोटेशियम क्लैवुलैनेट वो हम यूज़ करते हैं most of the gram positive infection में। जैसे आप घर में होते हो, ठीक है, आप किसी सिंपल से मेडिकल शॉप पे जाते हो, वो भी आपको क्या देता है, एमॉक्सक्लाव देता है, ठीक, अगर आपको खांसी वगैरह होती है। So this amoxicillin plus potassium clavulanate market में आया वंस की जब पेनिसिलिन के अगेंस्ट रेजिस्टेंस डेवलप हो गई। जो एमॉक्सिसिलिन होता है, एमॉक्सीवी के नाम से ये आता है, ठीक है, एमॉक्सिसिलिन प्लस पोटेशियम क्लैवुलैनेट, ये 625 देते हैं हम ऑरली टीआईडी फॉर्म में। और अगर आईवी एडमिनिस्ट्रेशन करनी हो हमें इसकी तो एज ऑगमेंटिन इंजेक्शन आता है, ऑगमेंटिन 1.25 ग्राम्स, और ये हम एज सच देते हैं 8 आवरली और टीआईडी हम ये एक इंडिविजुअल में एडमिनिस्टर कर देते हैं। लेकिन जो एमॉक्सिलिन होता है, एमॉक्सिलिन का क्या सीन है, ये क्रॉस नहीं करता है ब्लड ब्रेन बैरियर को। सो, अगर कोई इंडिविजुअल ऐसा होगा जिस इंडिविजुअल में जो एल्डरली होगा, एल्डरली में मेनिंजाइटिस होगी, तो एल्डरली पेशेंट को अगर मेनिंजाइटिस होगी वहाँ पे हम एमॉक्स सीवी का यूज़ नहीं कर सकते हैं, या अगर हम एमॉक्स सीवी यूज़ करेंगे that will not cross the blood brain barrier. अगर ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस नहीं करेगा सो ऑब्वियसली ये वहाँ पे मेनिंजाइटिस को ट्रीट नहीं करेगा। फॉर that purpose हमने क्या यूज़ किया, we make use of ampicillin. Ampicillin हमने बनाया और उसका यूज़ किया। एम्पिसिलिन जो होता है ये क्रॉस करता है ब्लड ब्रेन बैरियर को। सो अगर एल्डरली पीपल में मेनिंजाइटिस होगी वो हम ट्रीट कर सकते हैं विद द एम्पिसिलिन। बट इसकी लिमिटेशन क्या है, एम्पिसिलिन जो है इसकी टैबलेट फॉर्म जो है वो नहीं आती है मार्केट में। सो अगर पेशेंट को अगर एडमिटेड हो वहाँ पे हम एम्पिसिलिन यूज़ कर सकते हैं, लेकिन पेशेंट को जब हम डिस्चार्ज करते हैं वहाँ हम पेशेंट को एम्पिसिलिन पे नहीं रखते हैं। एम्पिसिलिन जो होता है टू ग्राम्स हम देते हैं एक इंडिविजुअल को after every four hours IV route, ठीक है। आफ्टर एवरी फोर आवर्स जो डोज बनता है इसका that is two gram after every four hours जो हम आईवी रूट के थ्रू देते हैं और उससे जो है डिज़ायर्ड इफेक्ट प्रोड्यूस हो जाता है एक इंडिविजुअल में। अगर प्रेजेंट पॉइंट ऑफ टाइम की बात करेंगे तो ना तो पेंसिलिन इफेक्टिव रहा है, ना ही एमॉक्सिलिन इफेक्टिव रहा है और ना ही एम्पिसिलिन इफेक्टिव रहा है। प्रेजेंट पॉइंट ऑफ टाइम में हम क्या करते हैं, we make use of piperacillin plus tazobactam जो पिप्टेज नाम के ट्रेड नेम से आता है और टेजार, ठीक। देखिए अगर मरसा और वर्सा को बचाने की कोशिश करेगा तो वो ये पिपरसिलिन प्लस टेजोबैक्ट है, ठीक। बट the thing is कि हम इस ड्रग को प्रॉपरली यूज़ नहीं करते। एक्चुअली जब हम, जब भी हम किसी इंडिविजुअल को पिप्टेज पे रखते हैं, यूजुअल जो नॉर्मल डोज होता है that is four point five gram हम देते हैं आईवी और टीआईडी बेसिस पे देते हैं। अब किसी इंडिविजुअल का जो रीनल फंक्शन है वो इम्पेयर्ड है, उसको हम हाफ देते हैं इसका, that is two point two five grams TID basis पे या फिर बीडी भी कहीं कहीं पे कर देते हैं। लेकिन जो एक्चुअल प्रोटोकॉल है for administration of this Piptaz that is ये हमें इंडिविजुअल को देना है टीआईडी बेसिस पे सेम डोज देना है, बट एज आईवी इन्फ्यूजन देना है फॉर फोर आवर्स, जो हम नहीं करते, ठीक है। या तो हम ये ट्वेंटी एम एल में डाइल्यूट करके एक इंडिविजुअल को एडमिनिस्टर करेंगे या हंड्रेड एम एल इन्फ्यूजन में दस मिनट में चला देते हैं। अगर डिज़ायर्ड इफेक्ट इसका डेवलप करना हो, क्योंकि जब हम ओवर द फोर आवर्स ये देंगे तो कंसंट्रेशन रहेगी स्लो स्लो अमाउंट में एक इंडिविजुअल को इस एंटीबायोटिक का जो है डोज मिलता रहेगा और जो मरसा और वर्सा है वो प्रिवेंट हो सकते हैं इससे, ठीक है। सो द थिंग is कि जो ट्वेंटी एम एल में हम डायरेक्टली एज आईवी एडमिनिस्टर करते हैं या हंड्रेड एम एल में ओवर टेन और ट्वेंटी मिनट्स देते हैं, दैट इज़ द रीज़न कि जो मरसा और वर्सा है वो हॉस्पिटल में एक इंडिविजुअल को, एक पेशेंट को डेवलप हो जाते हैं। अगर हम ये एज आईवी इन्फ्यूजन देंगे for a period of four hours, so minimum से मिनिमम चांसेस है for the development of the MRSA and VRSA. देखिए मरसा और वर्सा ये क्या है, ये उन दो भाइयों के, एक तो उनका फादर है और सेकंड जो है that is their mother, that is the methicillin resistant Staphylococcus aureus और वेनकोमाइसिन रेजिस्टेंट स्टेफाइलोकोकस ऑरियस। देखिए मरसा और वर्सा की बात करेंगे, ये ऑलवेज जो होते हैं ये हॉस्पिटल एक्वायर्ड होते हैं। क्या होते हैं? Hospital acquired. That means कि जब भी पेशेंट कोई एडमिट होता है इन द हॉस्पिटल, वो घर से ना तो मरसा लेके आता है ना ही वर्सा लेके आता है। ये दोनों जो है हॉस्पिटल में इसको एक्वायर होते हैं। कैसे एक्वायर होते हैं? क्योंकि जब हम इन चीज़ों को, इन Antibiotics को सही से एडमिनिस्टर नहीं कर देते तब जाके एक इंडिविजुअल में क्या होता है, मरसा डेवलप होता है, वर्सा डेवलप होता है। एक कंडीशन ऐसी है जहाँ पे एक इंडिविजुअल को पहले से ही प्रेजेंट हो सकता है मरसा और वर्सा, दैट इज़ अगर कोई इंडिविजुअल जो है वो इम्यूनो कंप्रोमाइज्ड होगा। इम्यूनो कंप्रोमाइज्ड में चांसेस है कि मरसा और वर्सा मतलब आउट पेशेंट बेसिस पे प्रेजेंट हो सकते हैं ऐसे इंडिविजुअल में। देखिए जो मरसा है that is methicillin resistant Staphylococcus aureus, ठीक है, उसमें जो ड्रग ऑफ चॉइस बनता है दैट इज वैनकोमाइसिन, वैनकोमाइसिन बनता है वहाँ पे ड्रग ऑफ चॉइस। लेकिन जो वर्सा है that is the vancomycin resistant Staphylococcus aureus, वहाँ पे वैनकोमाइसिन कोई काम ही नहीं करता है। प्लस जो वैनकोमाइसिन होता है, वैनकोमाइसिन इज नेफ्रोटॉक्सिक, ठीक है, और जो भी पेशेंट्स होते हैं ऑफ मर्सा, इनको मोस्ट ऑफ the times क्या होता है, सेप्सिस डेवलप हुई होती है। अब सेप्सिस डेवलप हुई है तो किडनी का परफ्यूजन सही से नहीं होगा, नेफ्रोटॉक्सिसिटी जो है उसके चांसेस जो है वो बढ़ सकते हैं। वैनकोमाइसिन कैसे देते हैं हम, वन ग्राम देते हैं ट्वेल्व आवरली आईवी इन्फ्यूजन के थ्रू। सो ऐसे इंडिविजुअल्स में क्या करते हैं जिनको अगर वर्सा जो है वर्सा डेवलप हो गया है अब, तो ऐसे इंडिविजुअल्स में हम वैनकोमाइसिन का यूज़ नहीं करते हैं। वहाँ जो है वहाँ हम कुछ और क्लासेस ऑफ ड्रग कर, यूज़ करते हैं। One is the daptomycin, another is linezolid. जो डेप्टोमाइसिन है या लिंजोलिड है वो वहाँ पे हम यूज़ करते हैं, डेप्टोमाइसिन एंड लिंजोलिड। डेप्टोमाइसिन उतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन लिंजोलिड का की जो इम्पोर्टेंस है वो बहुत ज़्यादा है और बहुत ही मोस्ट इफेक्टिव जो है drug against this MRSA, specially against the VRSA, वो क्या बनता है, वो लिंजोलिड बनता है। सो एग्जामिनर पूछेगा drug of choice for VRSA, so that will be the vancomycin, ठीक है, for MRSA and for VRSA it will be the linezolid. Linezolid नहीं दिया है वहाँ पे, then you can go for the daptomycin. देखिए जो लिंजोलिड होता है, लिंजोलिड या तो हम किसी इंडिविजुअल को टैबलेट फॉर्म में देते हैं 600 हंड्रेड एम जी बी डी, या फिर एज आईवी इन्फ्यूजन आता है, ठीक है, एज आईवी इन्फ्यूजन एक बोतल आती है उसमें एज आईवी इन्फ्यूजन ही आता है, वो हम एज आईवी इन्फ्यूजन देते हैं और उसमें भी सेम डोज होता है, that is 600 M G, और ये, ये भी एज बी डी हम एक इंडिविजुअल में एडमिनिस्टर करते हैं। देखो अब एज ए नर्स आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या बनती है, जो ये लिंजोलिड होता है, लिंजोलिड इज फोटोसेंसिटिव, ठीक है, फोटोसेंसिटिव। लिंजोलिड की अगर बोतल है उस पर ऑलरेडी कवरिंग होती है बाहर से, सिल्वर कवरिंग। जब उसको एक पैकेट से हम निकाल देते हैं उसमें सिल्वर कवरिंग होती है, उस सिल्वर कवरिंग को हमें रिमूव नहीं करना होता है। अब अगर सिल्वर कवरिंग वहाँ पे नहीं है, स्टिल इसको क्या करना है, ब्लैक क्लॉथ से इसको कवर करना है, सो that कि लाइट इस पे ना पड़े। अगर लाइट इस पे पड़ेगी, ये फोटो सेंसिटिव है, ये क्या रहेगा, ये पानी रहेगा खाली, ठीक है, इसकी जो सारी इफिकेसी है वो ख़त्म हो जाएगी। So as a nurse what you have to do, you have to administer this linezolid under फोटोसेंसिटिव प्रिकॉशंस, ठीक है, लाइट इस पे नहीं पड़नी चाहिए। अब यहाँ पे एक और चीज़ आपको याद रखनी है कि जो फोटोसेंसिटिव ड्रग्स होते हैं, जो हमने, हमको क्या करना है, काले कपड़े में लपेट के देने हैं, उनमें तीन ड्रग्स आते हैं। मेमोराइज कैसे करोगे? लैन से, that is the local area network. L means linezolid, ठीक है, A means amphotericin B, and जो थर्ड है that is nitroprusside, sodium nitroprusside, ठीक है। ये जो तीन ड्रग्स है ये क्या होते हैं, फोटो सेंसिटिव होते हैं, और ये हमने क्या करने हैं, काले कपड़े में लपेट के देने हैं एक इंडिविजुअल को। बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो ये तो की हमने बात रिगार्डिंग the Gram Positive कि Gram Positive के अगेंस्ट कौन-कौन से Antibiotics हम यूज़ कर सकते हैं। अब अगर बात करेंगे Gram Negative बैक्टीरियाज की, तो क्या Gram Negative बैक्टीरियाज जो है, जैसे मोस्टली हमने देखा था कि जो चेस्ट इन्फेक्शंस होते हैं वो यूजुअली हो जाते हैं because of the Gram Positive bacteria. So क्या Gram Negative bacteria chest infections कर सकते हैं? So the answer will be yes, हाँ कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? देखिए, जो Gram Positive थे वो डायरेक्टली थ्रू इनहेलेशन जाते थे चेस्ट में एंड there वो इन्फेक्शन कर देते थे। बट अगर कोई इंडिविजुअल, कोई पेशेंट है हमें आईसीयू में ऑन वेंटिलेटर, सो वेंटिलेटर का जो पेशेंट होता है, जो वेंटिलेटर पे पेशेंट होता है, उसको चांसेस होते हैं of VAP, ventilator associated pneumonia. ये जो वैप होता है, वेंटिलेटर एसोसिएटेड न्यूमोनिया होता है आफ्टर 48 आवर्स ऑफ वेंटिलेशन, ठीक है, तब जाके ये इंडिविजुअल में क्या होता है, डेवलप हो जाता है। और ये जो इन्फेक्शन होता है ऑफ वैप, ये किससे होता है, स्यूडोमोनास से होता है। और स्यूडोमोनास क्या है, that is a Gram Negative bacteria. अब होता कैसे है, क्योंकि जब भी वेंटिलेटर अटैच होता है एक पेशेंट को, सो जो वेंटिलेटर की ट्यूबिंग वगैरह है उस पर क्या हो सकता है, उस पर ये बैक्टीरिया प्रेजेंट होगा, तब जाके ये एंटर हो सकता है इन द चेस्ट कैविटी, वहाँ से जाके ये न्यूमोनिया कर सकता है। और अगर स्यूडोमोनास नहीं कर सकता है तो क्लेबसिला कर सकता है।
क्लेबसिला से भी वेंटिलेटर एसोसिएटेड न्यूमोनियाज हो जाते हैं एक इंडिविजुअल में। कैसे होता है? जैसे आपको कोई पेशेंट है, पेशेंट वेंटिलेटर पे लगा है, ट्रेकियोस्टोमी ट्यूब वगैरह लगा है, तो आप क्या करते हो, you perform the suctioning. जब सक्शनिंग करते हैं उसके बाद हम क्या करते हैं, जो सक्शन का वो ट्यूब होता है वो हम लटका के रखते हैं, सो that कि 10 मिनट के बाद अगर फिर से ज़रूरत पड़ेगी तो फिर से वो सक्शन करेंगे ऐसे इंडिविजुअल को, राइट। ऐसा ही होता है क्योंकि सक्शन जो कैथेटर होते हैं उनकी कमी होती है हमारे हॉस्पिटल्स में। तो पहले एक्सपोजर पे तो ये स्टीराइल था, लेकिन दूसरे एक्सपोजर पे क्या था, उसको क्लेबसिला लगा हुआ था, वो जाके गया लंग्स में और वहाँ से जाके क्या किया, वेंटिलेटर एसोसिएटेड न्यूमोनिया किया वहाँ पे। अब अगर चलते हैं Gram Negative के बैक्टीरिया पे, तो हमने पहले ही कहा था कि ये जो Gram Negative बैक्टीरिया होते हैं, Gram Negative बैक्टीरिया जो है ये वाटर के थ्रू ट्रांसमिट हो जाते हैं from one individual to another individual. So obviously जब वाटर के थ्रू ये ट्रांसमिट हो जाएंगे from one individual to another individual, तो कहाँ कहाँ पे जा सकते हैं, they can cause the infections of GIT, urinary tract और ब्रेन में भी चले जा सकते हैं ऐसे ऑर्गेनिज्म्स। अब इनके अगेंस्ट कौन-कौन से Antibiotics इफेक्टिव होते हैं? First class of drug is the aminoglycosides. Aminoglycosides effective होते हैं against the gram negative bacteria. As for instance कौन कौन सा एमिनोग्लाइकोसाइड हम यूज़ करते हैं, जैसे हम यूज़ करते हैं जेंटामाइसिन करते हैं, ठीक, एमाकाइसिन करते हैं या टोब्रामाइसिन करते हैं और स्ट्रेप्टोमाइसिन हम यूज़ करते हैं। देखिए ये जो अमीनोग्लाइकोसाइड्स होते हैं, जैसे यूटीआई में फर्स्ट लाइन ऑफ ड्रग्स हम देते हैं सल्फोनामाइड्स, ठीक है। अगर किसी इंडिविजुअल को सीवियर यूटीआई होगा then हम जाके उसको क्या करते हैं, एमाकाइसिन देते हैं, सेवन फिफ्टी एम जी देते हैं OD dose through IV route, diluted form में देना है because जो अमीनोग्लाइकोसाइड्स होते हैं ये बहुत ही ज़्यादा पेनफुल होते हैं जब इनकी एडमिनिस्ट्रेशन करते हैं। या I am root के थ्रू भी हम देते हैं, जैसे स्ट्रेप्टोमाइसिन हम देते हैं थ्रू I am root, ठीक। ये किन पेशेंट्स में हम यूज़ करते हैं, जिन पेशेंट्स को ट्यूबरकुलोसिस हुआ हो और as a second line drug हम ये यूज़ करते हैं। और अगर प्रेगनेंसी की बात करेंगे, प्रेगनेंसी में हम स्ट्रेप्टोमाइसिन नहीं देते। क्यों नहीं देते हैं? Because ये फीटस जो है, फीटस में क्रिएट कर सकता है डेफनेस, फीटल, फीटस को ये डेफ बना सकता है, क्योंकि जो नर्व होती है that is the eighth cranial nerve जिसको हम कॉमनली क्या बोलते हैं, vestibulo cochlear nerve. Vestibulo cochlear nerve को ये क्या करता है, डैमेज करता है, उससे एक फीटस जो है उसमें डेफनेस हो सकती है। दैट्स वाई स्ट्रेप्टोमाइसिन हम प्रेगनेंसी में नहीं देते हैं ऐसी फीमेल में जिसको क्या होगा, जिसको ट्यूबरक्लोसिस हुआ होगा। सो, ये जो अमीनोग्लाइकोसाइड्स है बहुत ही इफेक्टिव ड्रग्स है against the gram negative bacterias, but ये टैबलेट फार्म में नहीं आते हैं। जब टैबलेट फार्म में नहीं आते हैं सो ऑब्वियसली जब आप पेशेंट जब डिस्चार्ज होगा तो घर में अमीनोग्लाइकोसाइड्स उसको नहीं लगा सकते हैं। फॉर that पर्पस हमने क्या किया, we make use of fluoroquinolones. Fluoroquinolones जो है वो बोथ फार्म्स में अवेलेबल होते हैं, जैसे वो आईवी फार्म में भी अवेलेबल होते हैं और टैबलेट फार्म में भी, और मोस्टली क्या होते हैं in the tablet form. Fluoroquinolones की बात करेंगे तो फ्लोरोक्विनोलॉन्स में सबसे मोस्ट कॉमन जो फ्लोरोक्विनोलॉन हम यूज़ करते हैं that is the ofloxacin. Ofloxacin जो है, जो फ्लोरोक्विनोलॉन्स है और अमीनोग्लाइकोसाइड्स Gram Negative को कवर करते हैं, लेकिन जो Gram Negative से अगर यूरिनरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन होते हैं तो यूरिनरी ट्रैक्ट में मोस्टली हम ये यूज़ करते हैं, ठीक है। अदरवाइज जीआई के इन्फेक्शन में भी हम यूज़ कर सकते हैं। और फ्लोरोक्विनोलॉन्स जो है वो ज़्यादा रिस्ट्रिक्टेड रहते हैं towards the infection of GI tract, right. तो पहला जो ड्रग है that is the ofloxacin. Ofloxacin हम यूज़ करते हैं 200 एम जी हम देते हैं BD dose, that is per oral, ठीक है, ऑरली हम इसको एडमिनिस्टर करते हैं, राइट। देखिए जब भी किसी इंडिविजुअल को सिंपल सा फीवर होगा because of some GI infection, वहाँ पे हम क्या करते हैं, वहाँ पे हम यूज़ करते हैं ओफ्लॉक्सिन। अब अगर किसी इंडिविजुअल को जीआई इन्फेक्शन है, जीआई इन्फेक्शन है, that means obviously there will be fever and along with that उसको कुछ सिस्टमिक इन्फेक्शन होगा, जीआई इन्फेक्शन भी है और सिस्टमिक इन्फेक्शन भी है, एट that टाइम हम यूज़ करते हैं नॉरफ्लॉक्सिन, ठीक है। अब इसके बाद क्या होता है, अब अगर और नॉरफ्लॉक्सिन जो है 400 एम जी देते हैं बीडी फॉर्म में, देन अगर कुछ सीवियर ज़्यादा है इन्फेक्शन तब जाके हम यूज़ करते हैं लीवोफ्लॉक्सिन। लीवोफ्लॉक्सिन कितना देते हैं, 500 एम जी देते हैं ओडी, टैबलेट फार्म में भी आता है और इंजेक्टेबल फार्म में भी आता है as an IV infusion. As for instance किसी इंडिविजुअल को जीआई का इन्फेक्शन है, सिस्टमिक इन्फेक्शन है, प्लस जो चेस्ट इन्फेक्शन भी है ऐसे इंडिविजुअल को, इसका स्पेक्ट्रम ज़्यादा बड़ा है तो ऑब्वियसली ये हम कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं ऐसे कंडीशन में। जैसे आपने देखा होगा कि मतलब जो भी पेशेंट्स होते हैं हॉस्पिटल में जिनको चेस्ट इन्फेक्शन हुआ होगा उनमें लेवोफ्लॉक्सिन एज इन्फ्यूजन होता है, राइट। अब अगर किसी पेशेंट की सीवियरिटी ज़्यादा है या उसको लेवोफ्लॉक्सिन से एलर्जी होती है तो वहाँ पे हम मॉक्सीफ्लॉक्सिन का यूज़ करते हैं, वो भी आता है एज 400 एम जी डोजेज में आता है और ओडी हम देते हैं एज आईवी इन्फ्यूजन। और ये जो लेवोफ्लॉक्सिन है ये रखते हैं हम as reserved drug for TB, reserved drug for TB हम ये रखते हैं क्योंकि इसका स्पेक्ट्रम जो है वो काफ़ी बढ़िया है। Then जैसे हमने वहाँ पे बात की थी कि अगर किसी इंडिविजुअल को Gram Positive बैक्टीरिया से इन्फेक्शन हुआ है वहाँ पे हम ऐसे ऐसे ड्रग्स यूज़ करते हैं, लेकिन पेनिसिलिन वगैरह का यूज़ करते हैं, लेकिन अगर वहाँ पे रेजिस्टेंस डेवलप हो गई then we go for other drugs as well, जैसे vancomycin and all those drugs. In the same way क्या होता है कि Gram Negative के अगेंस्ट भी कि इंडिविजुअल्स को क्या होता है रेजिस्टेंस डेवलप होती है। सो, जब भी Gram Negative के अगेंस्ट रेजिस्टेंस डेवलप होती है तब जाके हम क्या करते हैं use, one is the MDR gram negative antibiotics, ठीक है, that means कि जो multi drug resistance gram negative होते हैं उनके अगेंस्ट हम Antibiotics यूज़ करते हैं। And second category is ESBL, that is extended spectrum beta lactamase. ये तब हम यूज़ करते हैं इस टाइप के ड्रग्स जब किसी इंडिविजुअल को Gram Negative इन्फेक्शन की वजह से, Gram Negative बैक्टीरिया की वजह से क्या हुआ है, रेजिस्टेंस डेवलप हो गई है। हम उसको क्या देते हैं, हम उसको फ्लोरोक्विनोलोन्स देते हैं या हम उसको अमाइनो ग्लाइकोसाइड्स देते हैं, लेकिन उससे इंडिविजुअल को क्या होता है, ये रेस्पॉन्ड नहीं करता है, तब जाके हम ऐसे Antibiotics यूज़ करते हैं। Now MDR Gram Negative के अगेंस्ट कौन से Antibiotics इफेक्टिव है, that are cephalosporins और सिप्लासोपोरिन्स जिनको हम कॉमनली बोलते हैं। सिप्लासोपोरिन्स के डिफरेंट जनरेशन है, लाइकवाइज फर्स्ट जनरेशन है, सेकंड है, थर्ड है और फोर्थ जनरेशन है। देखिए अगर हम फर्स्ट जनरेशन की बात करेंगे तो ये ज़्यादा कवरेज करते हैं Gram Positive बैक्टीरिया को। सेकंड जनरेशन पे मूव करेंगे तो Gram Positive को भी इन्वॉल्व करेंगे और Gram Negative को भी। Then third generation पे जब हम मूव करते हैं तो ये फर्स्ट जनरेशन को भी इन्वॉल्व करेगा और जो इसका Gram Negative का स्पेक्ट्रम है वो उतना उतना ज़्यादा बढ़ जाता है। जैसे फर्स्ट जनरेशन की बात करेंगे तो फर्स्ट जनरेशन में जो कॉमन आता है that is सेफाजोलिन। सेफाजोलिन है first generation cephalosporin. Then second generation में सेफोपेराजोन आता है। थर्ड जनरेशन में क्या आता है हमारा सेफोटॉक्सिम आता है, या थर्ड जनरेशन में ही हमारा सेफ्ट्रैक्सोन आता है, और फोर्थ जनरेशन में आता है सेफेपाइम, जो आप कॉमनली यूज़ करते हो in the hospital settings. Now अब उसके बाद अगर बात करेंगे कि अगर किसी इंडिविजुअल को क्या है इन कैफ्लोस्पोरिन से भी क्या हुआ है, इन कैफ्लोस्पोरिन से भी उसका इन्फेक्शन जो है वो रिजॉल्व नहीं हुआ है, देन इन दैट केस हम क्या करते हैं, हम इंडिविजुअल को फिफ्थ जनरेशन कैफ्लोस्पोरिन पे रख देते हैं ऐसे इंडिविजुअल को। और जो most common fifth generation cephalosporin आता है हमारे पास, that is the cefazolin. Cefazolin is fifth generation cephalosporin. अब अगर फिफ्थ जनरेशन से भी एक इंडिविजुअल का इन्फेक्शन रिजॉल्व नहीं हुआ, देन जाके वी मूव टू मेरोपेनम या कोलिस्टिन हम यूज़ करते हैं, या फिर आईवी फॉस्फोमाइसिन, या फिर हम जाते हैं टीजीसाइक्लिन पे। जो फॉस्फोमाइसिन है ये आईवी भी आता है और एज ए पाउडर फार्म भी आता है, ठीक है। पाउडर फार्म में अगर ये आएगा तो ये क्या होता है, इसको हम पानी के साथ मिक्स करते हैं, ऑलमोस्ट 120-150 एम एल पानी के साथ मिक्सअप कर देते हैं in the Luke warm water. ये यहाँ पे आपको इम्पोर्टेंट है, ये कभी पूछा जा सकता है कि अगर फास्फोमाइसिन सैशे अगर किसी पेशेंट को देना हो तो वो ल्यूक वार्म वाटर में देते हैं ऐसे इंडिविजुअल को। ये तो था कि जब भी Gram Negative इन्फेक्शन होगा तो पहले इनिशियल में हम अमीनोग्लाइकोसाइड्स यूज़ करेंगे या फ्लोरोक्विनोलोन्स यूज़ करेंगे। अब अगर किसी इंडिविजुअल को इन्फेक्शन रिजॉल्व नहीं हुआ, रेजिस्टेंस डेवलप हुई, then MDR gram negative antibiotics हम यूज़ करते हैं, उनमें क्या आते हैं कैफ्लोस्पोरिन, ठीक है, फोर्थ जनरेशन तक हम जाते हैं। अब अगर किसी इंडिविजुअल को उससे भी इन्फेक्शन ट्रीट नहीं हुआ, देन ई एस बी एल, ठीक है, ई एस बी एल में फिफ्थ जनरेशन कैफ्लोस्पोरिन हम यूज़ करते हैं, क्या तो हम यूज़ करते हैं मेरोपेनम या कोलिस्टिन या फॉस्फोमाइसिन और tigecycline. Then comes the antibiotics that are against the atypical bacteria. As I already told you, ये जो Atypical होते हैं ये रिजेंबल करते हैं with Gram Positive. So obviously अगर ये रिजेंबल करते हैं विद द Gram Positive तो प्लस माइनस चांसेस है ये क्या कर सकते हैं ब्रेन में इन्फेक्शन, लेकिन ENT, chest, और स्किन के इन्फेक्शन किससे हो सकते हैं? Atypical बैक्टीरिया से हो सकते हैं। सो इन Atypical बैक्टीरिया को ट्रीट करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? We make use of the macrolides. Macrolides में कौन सा ड्रग आता है हमारा? जैसे पहला जो ड्रग आता है जो पहले डिस्कवर हुआ that was the erythromycin, ठीक है। उसके बाद डिस्कवरी हुई ऑफ एजिथ्रोमाइसिन, then clarithromycin, ठीक है, then रॉक्सिथ्रोमाइसिन। थ्रो वाले जो आते हैं, थ्रोमाइसिन वाले, that are the macrolides. और मैक्रोलाइड्स किन के अगेंस्ट इफेक्टिव है? Against the atypical bacteria, right. और अगर इन चारों में से बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव जो होता है, और we can say कि इफेक्टिव ज़्यादा नहीं होता है, रॉक्सिथ्रो, क्लैरिथ्रो, एजिथ्रोमाइसिन से ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं, बट ये जो एजिथ्रोमाइसिन है ये हम मोस्ट कॉमनली यूज़ करते हैं, ठीक है। कितना देते हैं टैबलेट फॉर्म में, ऑल्दो आईवी फॉर्म में भी आता है। आईवी फॉर्म में आपको ये क्या देना है, as an infusion in the hundred M L of saline, ठीक है, लेकिन टेस्ट डोज के बाद। और जब भी टैबलेट फॉर्म में देना होगा तो फाइव हंड्रेड एम जी देते हैं ओडी, ठीक है, तीन दिन तक देते हैं, थ्री डेज तक, उसके बाद नहीं देते। क्यों नहीं देते हैं? क्योंकि तीन दिन जब इसको लेते हैं फिर ये सात दिन के मज़े देता है। कैसे देता है सात दिन के मज़े? क्योंकि जो एजिथ्रोमाइसिन होता है ये बाउंड होता है with the W B C और एक्ट करता है against the atypical bacteria. So तीन दिन लेने के बाद सात दिन ये आपके ब्लड स्ट्रीम में रहता है। After that there comes the tetracycline. Atypical bacteria के अगेंस्ट अगर बात करेंगे, मैक्रोलाइड्स ज़्यादा यूज़ करते हैं या टेट्रासाइक्लिन ज़्यादा यूज़ करते हैं, so option will be the macrolides. Tetracyclines ज़्यादा यूज़ क्यों नहीं करते हैं? जैसे मोस्ट कॉमन एग्जांपल है of tetracyclines, that is the doxycycline, ठीक है, डॉक्सीसाइक्लिन। डॉक्सीसाइक्लिन टेट्रासाइक्लिन की एग्जांपल है। कॉमनली क्यों यूज़ नहीं करते हैं? पहला रीज़न जो है that is कि ये जो है ये टैब फॉर्म में नहीं आता है, आता है but rare case, rare situations में आता है या रेयर जगहों पे आता है, राइट। प्लस ये प्रेगनेंसी में जो है कंट्राइंडिकेटेड है, that is the limitation. और जो चिल्ड्रन है below eight years of age उनमें भी ये क्या है, कंट्राइंडिकेटेड है। क्यों कंट्राइंडिकेटेड है? Because as I already told you, ये करता है ब्लैक स्टेनिंग ऑफ टीथ।
Black staining of teeth करता है। सो ये जो दो क्लासेस है these are effective against the atypical bacteria. Now the final class is the antibiotics that are against the anaerobic bacteria. As I already told you, ये जो Anaerobic बैक्टीरिया है ये प्रेजेंट होते हैं हर जगह एक इंडिविजुअल के बॉडी में, ठीक है। घर का भेदी ही लंका ढा जाता है, तो ऑब्वियसली जब भी बॉडी की बैलेंस चेंज होगी तब जाके ये इन्फेक्शन क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। स्किन पे होते हैं, हमारी ओरल कैविटी में होते हैं, ठीक है, या गट में होते हैं, जीआई ट्रैक्ट में होते हैं। नाउ अब अगर किसी इंडिविजुअल को क्या हुआ है कि जीआई ट्रैक्ट है उसका, ठीक, तो इंटेस्टाइन्स में क्या हुआ, इंटेस्टाइन्स में ऑब्स्ट्रक्शन हो गई, ठीक। फॉर that obstruction आपने इंडिविजुअल को क्या किया, you did the surgery. Surgery के बाद आप क्या करते हो, जब आप पेशेंट की प्रेस्क्रिप्शन देखते हो वहाँ पे लिखा होता है Metrogyl, that is the metronidazole, ठीक है। मेट्रोनिडाजोल पे पेशेंट को लगा देते हैं, ठीक। आईवी इन्फ्यूजन देते हैं, आईवी इन्फ्यूजन ओवर एट आवरली, ठीक है। टीआईडी डोज में हम ये देते हैं, और डोज कितना होता है, फोर हंड्रेड एम जी होता है। देखिए क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, जब भी एक इंडिविजुअल को एब्डोमिनल सर्जरी करते हैं तो वहाँ पे ऑब्वियसली ये Anaerobic बैक्टीरिया प्रेजेंट होगा। अब जो बॉडी का नॉर्मल इक्विलिब्रियम है वो चेंज हो गया है, ठीक है। जैसे ये बोट थी, इसमें एक स्मॉल लीक हो गया, सो उससे क्या हुआ, ये जो सारी की सारी बोट थी ये डूब गई। लाइक द सेम वे यहाँ पे क्या होगा, अब जब मैनिपुलेशन होती है बिकॉज ऑफ द सर्जरी, तो ये जो Anaerobic बैक्टीरिया है ये यहाँ पे जाके क्या कर सकते हैं, यहाँ पे जाके ये पेरिटोनाइटिस डेवलप कर सकते हैं। फॉर दैट पर्पस हम क्या करते हैं, पेशेंट को मेट्रोजिल पे लगा देते हैं, राइट। और वन मोर थिंग इज कि जहाँ पे भी एब्सेस का नाम आएगा, एब्सेस जो होता है वो क्लोज्ड होता है, सो ऑब्वियसली जो इसमें बैक्टीरिया होगा दैट विल बी Anaerobic. जहाँ पे भी एब्सेस का नाम आएगा दैट मीन्स कि ये Anaerobic बैक्टीरिया से हुआ है। सो अगर कहीं बॉडी में एब्सेस प्रेजेंट होगी तो उसके अगेंस्ट क्या क्या ड्रग हम यूज़ करते हैं, मेट्रोनिडाजोल यूज़ करते हैं एंड क्लिंडामाइसिन हम यूज़ करते हैं। नाउ अब मेट्रोनिडाजोल और क्लिंडामाइसिन की अगर हम बात करेंगे, जो क्लिंडामाइसिन होता है, क्लिंडामाइसिन हम समटाइम्स यूज़ करते हैं अगेंस्ट द मर्सा, ठीक है, क्योंकि इसका स्पेक्ट्रम जो है दैट इज़ ब्रॉड। और अब सिंपल में हम कैसे मेमोराइज करेंगे, अगर इन्फेक्शन है because of the anaerobic bacteria Above the diaphragm, diaphragm से ऊपर अगर Anaerobic बैक्टीरिया से इन्फेक्शन हुआ है वहाँ पे जाके हम यूज़ करते हैं क्लिंडामाइसिन। अबव डायफ्राम हम यूज़ करते हैं क्या, क्लिंडामाइसिन। जैसे आपने देखा होगा कि किसी इंडिविजुअल को चेस्ट का इन्फेक्शन है, हॉस्पिटलाइज्ड है, उसको क्लिंडामाइसिन पे रखा होता है, टी I D dose, ठीक है, आईवी इन्फ्यूजन ये भी देते हैं, ठीक। पहले पहले क्या करते थे, पहले पहले हम डाइल्यूट कर देते थे इसको टेन एम एल में, then after that हम एडमिनिस्टर करते थे। बट क्लिंडामाइसिन से एनाफाइलैक्सिस होती है, फॉर that purpose हम इसको क्या देते हैं, एज आईवी इन्फ्यूजन देते हैं। और अगर Anaerobic बैक्टीरिया से इन्फेक्शन हुआ है below the diaphragm, below diaphragm हम फिर क्या यूज़ करते हैं, मेट्रोनिडाजोल का यूज़ करते थे। सो ये थे कुछ Antibiotics के मेन मेन Antibiotics के क्लासेस और उनके बेसिस पे ये हम कहाँ कहाँ पे यूज़ करते हैं। और यहाँ पे आपको एक चीज़ अंडर कंसिडरेशन लेनी है कि अगर Antibiotics का अमाइनोग्लाइकोसाइड्स के related most of the times पूछते हैं, जो अमाइनोग्लाइकोसाइड्स होते हैं these are nephrotoxic होते हैं और ओटोटॉक्सिक होते हैं। ये चीज़ आपको याद रखनी है कि अमाइनोग्लाइकोसाइड जो है that are nephrotoxic and ototoxic, ये इम्पोर्टेंट है, so you have to memorize it. अब अगर फाइनल में बात करेंगे इनके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की, जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन होता है ऑफ Antibiotics वो हम चार कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। या तो ये सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर्स होंगे, या प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर्स, या डीएनए सिंथेसिस इनहिबिटर्स, या फोलेट एंटीगोनिस्ट्स होंगे। सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर्स में कौन-कौन सा ड्रग आता है, जैसे पेनिसिलिन्स हो गए। पेनिसिलिन्स किस में आते हैं, सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर्स में। या केफालोस्पोरिन्स हो गए, केफालोस्पोरिन्स भी हमारे आते हैं इनमें सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर्स। या हमारे जो वैनकोमाइसिन आता है, वैनकोमाइसिन भी सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर होता है। इन the same way जो प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर्स होते हैं, प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर्स में आते हैं हमारे टेट्रासाइक्लिन्स। Then जो अमाइनोग्लाइकोसाइड्स है, अमाइनोग्लाइकोसाइड्स भी प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर्स में आते हैं। या लिंजोलिड वो भी आता है प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर। या जो मोस्ट कॉमन ड्रग है, ठीक है, that is the chloramphenicol. Chloramphenicol भी किस में आता है, क्लोरमफेनिकॉल भी प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर होता है।
क्लोरमफेनिकॉल। देखिए ये जो ड्रग है इसकी आपको थोड़ी सी इंफॉर्मेशन रखनी है। एक ये कि जो हीमोलिटिक एनीमिया है, हीमोलिटिक एनीमिया होता है बिकॉज ऑफ क्लोरमफेनिकॉल। और जो बेबीज़ होते हैं, बेबी में ये क्या करते हैं, they cause the grey baby syndrome. देखिए ग्रे बेबी सिंड्रोम क्या होता है, जो क्लोरमफेनिकॉल होता है ये एक्सक्रीट आउट होता है थ्रू द किडनीज। नाउ जो बेबीज़ होते हैं उनका रीनल सिस्टम जो है वो उतना मैच्योर नहीं होता है, सो ऑब्वियसली जो इसकी एलिमिनेशन है ड्रग की वो कम हो जाती है in case of the babies. जब इसकी एलिमिनेशन कम हो जाती है तो ये बॉडी में एक्यूमुलेट होता है। जब ये बॉडी में एक्यूमुलेट हो जाता है तो बेबी जो है वो पुअरली फीड करता है, ठीक है, पुअर फीडिंग होती है बेबी में, प्लस जो इसकी ब्रीदिंग होती है वो डिप्रेस हो जाती है, that means there is depressed breathing. और कार्डियोवास्कुलर कोलैप्स होता है बच्चे में, तो कार्डियोवास्कुलर कोलैप्स हुआ, जो ब्रीदिंग थी वो डिप्रेस हो गई, so there will be cyanosis, that is why we call it as grey baby syndrome, ठीक है। सो जब भी किसी बच्चे को हम क्लोरमफेनिकॉल देंगे उसकी एक्सक्रीशन और एलिमिनेशन कम हो जाती है, उससे क्या होता है, एक्यूमुलेट हो जाता है chloramphenicol in the body of the baby. Baby की फीडिंग कम हो जाती है, ठीक है, डिप्रेस्ड ब्रीदिंग होती है, कार्डियोवैस्कुलर कोलैप्स होता है और साइनोसिस हो जाती है बच्चे में। That is called as the grey baby syndrome. Third class जो है that is the DNA synthesis inhibitors. जो ड्रग्स होते हैं, जो क्लास ऑफ ड्रग्स है जो इनहिबिट करते हैं किसको, डीएनए की सिंथेसिस को। उनमें से कौन-कौन सा ड्रग आता है, कौन-कौन सा क्लास आता है। लाइक कि हमने बात की थी डेप्टोमाइसिन की, तो डेप्टोमाइसिन जो है that is DNA synthesis inhibitor. Then जो फ्लोरोक्विनोलोन्स है, फ्लोरोक्विनोलोन्स भी किन में आते हैं, ये आते हैं in the DNA synthesis inhibitors. और जो फोलेट एंटेगोनिस्ट्स है दैट मीन्स कि जो फोलिक एसिड की सिंथेसिस को इन बैक्टीरिया क्या करते हैं, इनहिबिट करते हैं और एंटागोनाइज करते हैं फोलिक एसिड की सिंथेसिस को। उनमें आते हैं हमारे सल्फा ड्रग्स जो हमने ऑलरेडी डिस्कस किए हैं। As for instance example cotrimoxazole. Cotrimoxazole क्या करता है, ये फॉलिक एसिड सिंथेसिस को इनहिबिट कर देता है। और ट्राइमेथोप्रिम, यहाँ पे अब ये इम्पॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि जब हम पेशेंट को सल्फा ड्रग्स देते हैं तो ये क्या करता है, ये फॉलेट एंटीगोनिस्ट है, फॉलिक एसिड सिंथेसिस को बैक्टीरिया में इनहिबिट करता है। सो ऑब्वियसली अगर ये बैक्टीरिया में फॉलिक एसिड सिंथेसिस को इनहिबिट करता है तो कहना इसे कि ये क्रिएट कर सकता है folate deficiency in an individual, folic acid deficiency create कर सकता है। सो एग्जामिनर पूछेगा सल्फा ड्रग्स किसी को चल रहे हैं तो किसकी डेफिशिएंसी हो सकती है, फॉलिक एसिड की डेफिशिएंसी होती है और फॉलेट की डेफिशिएंसी होती है, that is the vitamin B nine. So this was a summarized lecture regarding the antibiotics. Hope you have enjoyed each and every point of the lecture. Stay connected for the more content.
Yeah.